Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ team. यहाँ पर मैक्सिकन लीग का एक मैच हो रहा है मॉन्टेरी वर्सेस मेजल्टन के बीच 6:30 बजे सुबह। सुबह कोई मैच नहीं है, सिर्फ एक ही मैच है, इसी यही मैच तो मुझे पता है सारे बंदे इस पर ध्यान देंगे और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग इस मैच को बना देंगे, तो ध्यान रखना इस मैच का बहुत बढ़िया मैच है। तो बात करें मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। सो बढ़ते हैं आगे। Then बात करें अगर हम इस मैच की तो मॉन्टेरी एंड मेजल्टन में मैं फेवर करूँगा मॉन्टेरी को। The reason is last season ये टीम फर्स्ट रैंक पे थी, एंडिंग होते होते सेकंड पे आ गई। टोटल 27 गोल किए एक सीज़न में, जो कि मैक्सिकन लीग के हिसाब से बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा। उसके बाद मेजल्टन टीम पिछले मैच में मिडल में भी नहीं थी भाई, नीचे गिरी हुई थी एकदम। तो मेरे को ऐसा लगता है कि मेजल्टन टीम को ये वाला मैच नहीं जीतना चाहिए और मोंटेरी को जीतना चाहिए भाई, वो भी मोंटेरी को हिम्मत दिखानी चाहिए अपनी, कहने से कुछ नहीं होता, इनको करना पड़ेगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्ट्राइकिंग की। देखो लोग क्या गलती करेंगे, लोगों को लग रहा है कि एल एमरीला बहुत अच्छा प्लेयर है, उसने सीज़न के अंदर जीजूडी के अगेंस्ट 2 गोल किए, उसने क्लब अमेरिका के अगेंस्ट 2 गोल किए, तो वो बड़ा अच्छा हो गया, वो कैप्टन ऑप्शन है। ये लोगों का कहना है, मेरा नहीं। तो ऐसा है कि अमरीला को आप लोगों को कैप्टन रखने दो, आप मत रखना, क्योंकि जब हम मेजल्टन को फेवर नहीं कर रहे तो हम उनका कैप्टन क्यों रखें भाई। जब जिस टीम का हम गोल एक्सपेक्ट नहीं कर रहे उस बंदे को मैं कैप्टन रख दूं, क्या बेवकूफ़ी है भाई, क्या बेवकूफ़ी है। ये तो मैं नहीं करने वाला। रूबियो को मैं लूँगा नहीं, सिर्फ मैं अपनी टीम में एक बैटरियम लूँगा, क्योंकि मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ। मेरे को पता है कि उसका किसी दिन गोल आएगा और उस दिन वो हमारी टीम में ना हुआ तो हमें हार झेलनी पड़ सकती है, इसलिए मैं इसको हर मैच में ट्राई कर रहा हूँ। ये मेरी एक ज़िद है, मैं ना कैप्टन रख रहा हूँ ना मैं वाइस कैप्टन आपको रखने को कह रहा हूँ। उसके बाद वेस्कोस की बात करें, हाँ बी वेस्कोस बहुत अच्छा है। पिछले मैच के अंदर पुमासो नाम के अगेंस्ट जिस हिसाब से इसने गोल किया था, और मुझे उम्मीद नहीं थी इतने पॉइंट देगा, क्योंकि 3 बार गोल की और ट्राई की थी, तो मेरे को बहुत अच्छा लगा इसे देख के। एंड मिडफील्डिंग की बात करें तो कैनल्स पहले रियल बैटिस में था, तो जो बंदा स्पेनिश लीग में खेल चुका है उसके लिए मैक्सिकन लीग क्या है। आप देखो सीज़न में इस बंदे ने कितने मैच खेले, 4 ये 4 ये और टोटल मतलब सॉरी 4 और 3 7 मैच, 7 में कितने गोल हैं ज़रा देखो, 1, ठीक है, फिर क्लब अमेरिका के अगेंस्ट 2, फिर FC जोरस के अगेंस्ट 3, उसके बाद TIJ के अगेंस्ट इसने भी 4, उसके बाद पुमा सुनाम के अगेंस्ट इसने 5, मतलब 7 मैच 5 गोल। अब आप समझदार हो क्या बंदा है, क्या है। कई लोग बोलेंगे पेनल्टी गोल है, भाई साहब गोल तो गोल है ना, भले पेनल्टी से आए हो, और पिछला मैच थोड़ा पिछला गोल थोड़ा पेनल्टी पे आया था, तो आपको पता है पूरा इसका क्या है। उसके बाद नेक्स्ट प्लेयर वाज मेजा, मेजा को ले लो क्योंकि ये भी बड़ा शैतान खिलाड़ी है भाई, कभी भी कुछ भी कर देता है। उसके बाद EOL को लूँगा, ये मेरी मजबूरी का एक हिस्सा है। उसके बाद जी डेल प्रेटे को लूँगा क्योंकि मैंने पिछले मैच में भी मोंटेनो को आपको कहा था आप इन दोनों में से एक ले सकते हो, बट मानता हूँ दोनों ने गोल किया, बट जी डेल प्रेटे को लोगों ने लिया ही नहीं था। मतलब जिन लोगों ने भी इन दोनों को लिया होगा क्या ही टीम रही होगी उनकी तो। और जो लोग आज भी इन दोनों को लेना चाहते हैं वो UL को छोड़ सकते हैं, क्योंकि UL कुछ खास काम का नहीं है, ये जस्ट एक मजबूरी है। और उसके बाद डिफेंडिंग की अगर बात करें तो यहाँ पर मैं लूँगा एग्यूर को। एग्यूर के बाद we Guzman जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग प्लेयर है। फिर हेक्टर मोरेनो भाई, इसकी जगह पर और कोई नहीं ले सकता, तो मैं इसके साथ ही हूँ। एंड गोल कीपिंग की बात करें then H Gonzalez अगर खेलेगा तो वेल एंड गुड, नहीं खेलेगा तो are Daniel ले लेंगे। बात करें कैप्टन की, कैप्टन है मेरा यहाँ पर अगर जेन्युइनली बताऊँ तो वेस्कोस, वाइस कैप्टन है एस कैनेल्स। तो ये मेरी टीम है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।